Hi dear students, welcome to student point academy. Friends, आज के इस वीडियो में हम स्टैंडर्ड सेवेंथ का maths chapter number three HCF LCM में करेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर 12। और इस प्रैक्टिस सेट में हमें फाइंड करना है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर किसी भी दो नंबर के बीच के, और दो नंबर के बीच के हाईएस्ट कॉमन फैक्टर बताने के लिए यहाँ पर दो मेथड है हमारे पास। वो दोनों मेथड आपको बताएंगे और कुछ रूल्स भी इस वीडियो में पूरी तरह से आपको एक्सप्लेन करेंगे। सो स्टूडेंट्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं या फिर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब our channel और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन पर भी क्लिक कीजिए। ओके, क्योंकि जब आप बेल आइकॉन पर क्लिक करेंगे तो हमारे द्वारा अपलोड किए गए सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको बहुत फटाफट तुरंत मिलने लगेंगे। तो आइए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं practice set 12। Practice set 12 start करने से पहले कुछ चीजें यहाँ पर आपको बतानी है। सबसे पहले आपको बताना है कि HCF कैसे फाइंड आउट किया जाता है। ओके, सबसे पहले आपको बताना है कि HCF कैसे फाइंड आउट किया जाता है। HCF find out करने के बाद HCF के लिए रूल क्या-क्या होंगे और रूल रूल के बाद हमें और क्या चीज ध्यान में रखनी है और इसके लिए एडवांस मेथड क्या है। ओके, तो यहाँ पर जो दो एग्जाम्पल दिए जैसे 24 और 32, ये दो एग्जाम्पल हम यहाँ पर ले लेते हैं और इसका HCF find out करते हैं। ओके, तो लिखेंगे HCF of 24 and 32, इन दो नंबर का हमें HCF find out करना है। तो देखिए इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर इन दोनों के फैक्टर निकालेंगे सबसे पहले। ओके, तो इन दोनों के फैक्टर निकालेंगे तो यहाँ पर हमने लिख लिया 24, 24 को 2 से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा 12, 12 को 2 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 6, 6 को 2 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 3 और 3 को 3 से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा 1। ओके, तो 24 के जो फैक्टर बनते हैं, ओके, हम यहाँ लिख ले इधर। ओके, 24 के जो फैक्टर बनते हैं वो है 2 into two into two into three. Okay, उसके बाद अब नेक्स्ट फैक्टर है 32 के। ओके, तो यहाँ है 32 को अगर 2 से डिवाइड करें तो आता है 16, फिर 2 से डिवाइड करें तो आता है 8, फिर 2 से डिवाइड करें तो आता है 4, फिर 2 से डिवाइड करें तो आता है 2, एंड then 2 से डिवाइड करें तो आता है 1। तो 32 के जो हमें फैक्टर मिलते हैं वो है 2 into two into two into two into two. इन दोनों में कॉमन क्या है ये देखिए, कॉमन क्या क्या है वो दिखा देते हैं। उसके लिए हम इंक चेंज कर ले। देखिए ये 2, ये टू और ये टू कॉमन है। ओके, बाद में इस टू के लिए यहाँ पर कोई पेयर नहीं है और इस टू के लिए यहाँ पर कोई पेयर नहीं है और इस थ्री के लिए इनमें कोई जगह नहीं है। तो ये जो है ये अनकॉमन हो गए, इनके लिए कोई जोड़ियाँ नहीं बनी, इनके लिए जोड़ियाँ बनी है। कितनी जोड़ियाँ बनी है? टू इंटू, देखिए अब ये जो कॉमन है, ये एक कॉमन है, ये एक कॉमन है और ये एक कॉमन है। ओके, तो इन कॉमन में से हम एक ही उठाएँगे। इस पेयर में से एक टू लिया, इस पेयर में से एक टू लिया और इस पेयर में से एक टू लिया। इन तीनों का मल्टीप्लाई कीजिए, two into two into two कितना हो गया? एट। ओके, तो ये मेथड होती है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर ढूँढने की। तो क्या लिखेंगे? HCF of 24 and 32 is equals to 8। 8 जो है वो 24 और 32 का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है। ओके, सिंपल सी बात है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना ये आपको समझ में आ गया। पर अब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालने के लिए कुछ रूल्स भी होते हैं। ओके, उस सिंपल से रूल्स को हम देख लेंगे और उस रूल्स के अकॉर्डिंग हम एग्जाम्पल भी लेंगे। ओके, और उसके बाद ही हम प्रैक्टिस सेट पर आएँगे। तो आइए यहाँ पर चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट पेज पर देखिए सबसे नीचे कुछ रूल्स है। रूल्स देखिए क्या है। पहला, इन रूल्स के अकॉर्डिंग एग्जांपल भी बताएँगे आपको। If one of the given number is a divisor of all the other number then the HCF is the then it is the HCF of given number. मान लीजिए यहाँ पर दो नंबर है। ओके, यहाँ पर कहा गया है कि एक नंबर है 12 और दूसरा नंबर है 24, इन दोनों के बीच का HCF निकालिए। ओके, तो यहाँ पर जो छोटा नंबर है 12, वो बड़े नंबर 12 का फी फैक्टर है, मतलब 12 से 24 को डिवाइड होता है, 12 से 24 को डिवाइड होता है। ओके, देखिए if one of the given number is divisor of all the other number, मतलब कि जो नंबर दिए हैं इन दिए गए नंबर में से अगर एक नंबर दूसरे नंबर को डिवाइड करता है तो देयरफॉर HCF जो होगा वो 12 हो जाएगा। जिस नंबर से डिवाइड हो रहा है यही नंबर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हो जाएगा। ओके, ये रूल को आपको ध्यान में रखना है। अगर ये आपको रूल ध्यान में है तो बिना सॉल्व किए आप डायरेक्ट आंसर लिख सकते हो रीजन बताते हुए, पर आपको ये रीजन, ये लाइन लिखनी पड़ेगी। One of the given number is a divisor of all the other, then it is the HCF means highest common factor of the given number. ये किसमें भी हो सकता है। जैसे मान लीजिए एक नंबर दिया हुआ है 6, दूसरा दिया हुआ है 12 और तीसरा दिया हुआ है 18। ओके, और आपको पूछा गया कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर इसमें से कौन होगा, तो देखिए इन तीनों में से हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो है, इनके तीनों का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो है, देखिए 6 से 12 को भी डिवाइड होता है, 6 के 18 को भी डिवाइड होता है, तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर यहाँ पर आंसर निकल के आएगा 6। आप चाहे तो इसको सॉल्व भी कर सकते हैं। ओके, सॉल्व करके भी देख सकते हैं।
जो वैल्यूज मिलेगी मल्टीप्लाई करने पर लास्ट आंसर हमें सिक्स ही मिलेगा। आइए इस क्वेश्चन को हम फैक्टराइजेशन मेथड से सॉल्व करके देखते हैं। कौन सा वाला क्वेश्चन? ऊपर ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर वाला। देखिए ट्वेल्व के अगर हम फैक्टर बनाते हैं स्टूडेंट्स, ओके, तो two six two three three one, तो ट्वेल्व के यहाँ पर फैक्टर निकल के आते हैं two into two into three. Okay, twenty four के फैक्टर निकालते हैं। ओके, ट्वेंटी फोर के क्या फैक्टर होंगे? देखिए two twelve two six two three three one, तो ट्वेंटी फोर के फैक्टर निकल के आते हैं two into two into two into three. इनमें कॉमन देखिए, ये और ये कॉमन है, ये और ये कॉमन है, ये और ये कॉमन है। इस टू, ये टू के लिए कोई पेयर नहीं बची, तो हम क्या करेंगे, इन तीनों को एक बार लिखेंगे, एक इन इस पेयर में से एक टू, इस पेयर में से एक टू और इस पेयर में से एक थ्री। इनको मल्टीप्लाई कीजिए, टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। देखिए इस ट्वेल्व के फैक्टर क्या है, two two three, two two three. समझ में आ गया? तो ये रूल आपको जरूर समझ में आ गया होगा कि जितने भी नंबर्स दिए होंगे, ओके, उन नंबर में से कोई भी एक नंबर अगर सभी नंबर को डिवाइड करता है तो वही उनका HCF कहलाता है। ओके, आई होप that ये आपको रूल समझ में आ गया होगा। उसके बाद नेक्स्ट रूल देखें क्या है, if no prime number, okay, if no prime number is common divisor of all the given number then one is their HCF because it is the only common divisor. मान लीजिए दो नंबर आपके पास दिए हुए हैं, ओके, जैसे एक है इलेवन और एक है थर्टीन, ओके, इन दोनों के कॉमन फैक्टर ढूंढिए। ओके, तो इलेवन का कॉमन फैक्टर, इलेवन के लिए कॉमन फैक्टर क्या है, इलेवन को इलेवन से डिवाइड करेंगे वन मिलेगा, थर्टीन को डायरेक्ट थर्टीन से डिवाइड करेंगे तो वन मिलेगा। ओके, तो इनमें कॉमन फैक्टर कुछ नहीं है। थर्टीन के कॉमन फैक्टर क्या हुए, थर्टीन के हुए वन एंड थर्टीन, और इलेवन के कॉमन फैक्टर होते हैं वन एंड इलेवन। तो भाई इन दोनों में कॉमन कुछ नहीं है वन के अलावा। तो जब ऐसी सिचुएशन आती है कोई भी नंबर कॉमन नहीं मिलता तो उनके बीच में वन हमेशा उनका HCF कहलाएगा। ओके, ये दूसरा रूल है। ओके, उसके बाद देखिए थर्ड रूल क्या कहता है, जो कि बड़ा ही मजेदार है। Third rule, if the HCF of any two consecutive even number, two क्या कहता है, देखिए यहां पर दो रूल है, हम पहला रूल देखेंगे, पहला रूल यहां पर खत्म हो जाता है। Okay, two is the HCF of any two consecutive even number. देखिए इवन नंबर की बात हो रही है, कॉन्सेक्यूटिव इवन नंबर, कॉन्सेक्यूटिव मतलब लगातार, लगातार वाली टर्म। तो इवन नंबर को अगर हम लिखे तो two four six eight ten twelve 14, 16, 18, 20, ये क्या है? ये इवन नंबर है। ओके, ये सब नंबर जो 2 से डिवाइड होते हैं, 22, 24, ये इवन नंबर है। तो कोई भी दो इवन नंबर पर कैसे कॉन्सेक्यूटिव, कॉन्सेक्यूटिव नंबर क्या हो सकती है? 2 4 या 4 6 या 6 8। कॉन्सेक्यूटिव मतलब लगातार, जैसे 10 के बाद 12 आता है तो 10 और 14 की बात नहीं होगी। कॉन्सेक्यूटिव नंबर में क्या आएगा, अगर 10 एक नंबर है तो दूसरा कॉन्सेक्यूटिव नंबर या तो 8 10 हो सकता है या 10 10 हो सकता है। ओके, लगातार वाले नंबर, लगातार वाले नंबर जो होंगे उसे कॉन्सेक्यूटिव कहते हैं। तो किसी भी दो लगातार वाले नंबर के बीच का आप कोई भी, आप किसी भी, जैसे आप 44 और 46 को उठा लीजिए, आप 150 और 152 को उठा लीजिए, आप दुनिया के किसी भी दो इवन कॉन्सेक्यूटिव नंबर को उठा लीजिए, इनके बीच का, इनके बीच में जो HCF होगा वो हमेशा 2 होगा। आइए इस एग्जाम्पल को समझने के लिए हम छोटा सा एग्जाम्पल यहां पर ले लेते हैं 14 और 16 का। ओके, तो देखिए हम क्या करेंगे, यहां पर 14 के फैक्टर फाइंड आउट करते हैं। 14 के फैक्टर क्या होंगे, 2 से 14 को डिवाइड करें तो 7, 7 से इसको डिवाइड करें तो 1। तो 14 के फैक्टर यहां पर निकल के आते हैं 2 इंटू सेवन। ओके, उसके बाद हम 16 के फैक्टर फाइंड आउट करते हैं। तो 16 के फैक्टर क्या हो गए, देखिए 2 से 16 को डिवाइड किया तो 8, फिर 2 से डिवाइड किया तो 4, फिर 2 से डिवाइड किया तो 2 और फिर 2 से डिवाइड किया तो 1। तो 16 के फैक्टर क्या निकल के आते हैं student, 16 के फैक्टर आते हैं 2 into two into two into two. Okay, पर इनमें कॉमन क्या है, एक ये वाला 2 और एक ये वाला 2, बाकी कुछ भी कॉमन नहीं है, ये सब अनकॉमन है। ओके, तो देखिए इन पेयर में से हम एक ही 2 को बाहर लेंगे, समझ में आ रहा है। तो 14 और 16 के बीच का जो HCF है वो क्या निकल के आता है, सिर्फ 2। और ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि 14 और 16 ये लगातार वाली टर्म है, लगातार वाली इवन टर्म है। ओके, तो ये रूल किसके लिए, इवन के लिए। ओके, इवन के लिए आपको समझ में आया कि जब भी दो कॉन्सेक्यूटिव इवन नंबर होंगे तो उनके बीच में, उनके बीच में मतलब दो कॉन्सेक्यूटिव इवन नंबर होंगे तो उनका जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा वो 2 होगा। मतलब अब इसके बाद अगर इस तरह का कोई एग्जाम्पल आपको आता है, ओके, और वो दो कॉन्सेक्यूटिव, दो कॉन्सेक्यूटिव इवन नंबर है, तो आप सीधा रीजन लिखिएगा 2 is the HCF of any two consecutive even number. Okay, ये रीजन लिखिएगा और सीधा आंसर 2 लिख दीजिएगा। ओके, अब ये पहला रूल हो गया। दूसरा रूल देखिए क्या कहता है इसमें से, अगर नंबर इवन ना हो, इवन के बदले ऑड हो, ओके, तो आगे चलते हैं, 1 is the HCF of any two consecutive odd number. अगर कोई भी दो ऑड नंबर, जैसे हम बात करते हैं 13 और 15 की, ओके, तो 13 के क्या होंगे, 13 की फैक्टर्स क्या होंगे, फैक्टर 13 के निकाले यहां पर तो ओके, तो देखिए 13 का फैक्टर क्या होता है, 13 वन जा, बस 13। ओके, 13 वन जा 13। ओके, कुछ नहीं बचता यहाँ पर। उसके बाद 15 के फैक्टर्स क्या होंगे, देखिए 13 के फैक्टर तो 13 ही है। ओके, 13 के फैक्टर हम क्या लिख सकते हैं, 1 इंटू थर्टीन। 15 के फैक्टर क्या होंगे, देखिए प्राइम फैक्टर 3 से डिवाइड करेंगे तो 5 आएगा, 5 से डिवाइड करेंगे तो 1 आएगा। तो 15 के प्राइम फैक्टर हो सकते हैं 1 3 5। ओके, तो देखिए यहां पर 3 और 5 यहां पर नहीं है, 13 यहां पर नहीं है, दोनों में कॉमन क्या है, ओनली 1। तो जब भी अगर इवन नंबर दिए रहे, कौन से नंबर, दो कॉन्सेक्यूटिव इवन नंबर, अगर आपको सॉरी दो कॉन्सेक्यूटिव ऑड नंबर, अगर दो कॉन्सेक्यूटिव ऑड नंबर दिए हैं तो उनका HCF आएगा 1, और दो कॉन्सेक्यूटिव इवन नंबर दिए हैं तो उनका HCF आएगा 2। ये दो रूल आपको ध्यान में रख लेने हैं। ओके, अब आइए नेक्स्ट रूल, ये नेक्स्ट सॉरी रूल नहीं है, क्या कह रहा है, verify the rule by taking many different example. आप अलग अलग एग्जांपल देखकर इस रूल को इस रूल को वेरीफाई कर सकते हैं, जो कि हमने कर लिया है। अब आइए हम बढ़ते हैं इसकी प्रैक्टिस सेट की ओर। Okay, so students I hope that ये रूल्स तो आपको समझ में आ गए होंगे। ओके, अब इस रूल के बाद हम चलेंगे कि किस तरह से आप प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करेंगे। तो आगे जो प्रैक्टिस सेट है, इस प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करने के लिए और भी कई मेथड है जो बहुत ही इजी है और बहुत जल्दी हो जाती है। उस मेथड को भी मैं एक्सप्लेन करूंगा, उसके बाद प्रैक्टिस सेट पर आएंगे। सो आइए स्टूडेंट्स अब डायरेक्ट प्रैक्टिस सेट पर ही चलते हैं। ओके, वो दूसरी मेथड नहीं करते, डायरेक्ट सिंपल मेथड जो है उसी से करेंगे। ओके, सिंपल मेथड, ज़्यादा मेथड बता के फिर कंफ्यूज करके कोई मतलब नहीं है। ओके, इसलिए कंफ्यूज ना होते हुए हम डायरेक्ट सॉल्व करेंगे। सो, मेरा कोई इशू नहीं है या फिर कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता। सिंपल मेथड है तो जो सिंपल मेथड है उसी से चलते हैं और सिंपल वे से ही सॉल्व करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो देखिए पहला है 25 एंड 40। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके फैक्टर निकालेंगे। तो 25 के लिए फैक्टर इस तरह से लाइन बना ले 25। सो स्टूडेंट्स लुक here, अब यहां पर हमें पहला एग्जाम्पल है 25 40। ओके, तो हम यहां पर क्या करेंगे, सबसे पहले 25 और यहां लिख लेते हैं 40। ओके, 25 के फैक्टर करेंगे, 25 को 5 से डिवाइड करेंगे तो 5 टाइम आता है, फिर 5 से 5 को डिवाइड करें तो 1 टाइम आता है। तो यहां पर हमें 25 के फैक्टर मिल जाते हैं फाइव इंटू फाइव। ओके, उसके बाद है 40, तो 40 को 2 से डिवाइड करें तो 20, 20 को 2 से डिवाइड करें तो 10, 10 को 2 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 5 और 5 को 5 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 1। तो यहाँ पर हमें 40 के जो फैक्टर मिल जाते हैं वो है 2 into two into two into five. Okay, इनमें हमें कॉमन क्या मिल रहा है देखिए। ओके, तो लिखेंगे कॉमन हमें मिल जाता है 5। ओके, इन दोनों में 5। ओके, एक ही 5 हमें कॉमन मिल रहा है बस, बाकी कुछ नहीं है। ओके, तो कॉमन फैक्टर हमें 5 मिलता है, तो देयरफॉर HCF of 25 and 40 is equals to 5। बस इस तरह से इसे सॉल्व करना था। हमने ये एक्स्ट्रा पहले से बना के रखे हैं ताकि, अ, बार-बार ये बनाना पड़े और, अ, सारे क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाए। ओके, तो इसके लिए हमें दो की ही जरूरत थी, बस इस तरह से इसे सॉल्व करना था, है ना, कितना इजी। आइए अब नेक्स्ट करते हैं। उसके बाद है सेकंड वाला। सेकंड वाला है 56 और 32। तो यहाँ ले लेते हैं 56 और यहाँ ले लेते हैं 32। इनके फैक्टर निकालेंगे। 56 को 2 से डिवाइड करें तो कितना आएगा 28। ओके, और 28 को 2 से डिवाइड करें तो आएगा 14, 14 को 2 से डिवाइड करें तो आएगा 7 और 7 को 7 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 1। तो यहाँ पर हमें 56 के फैक्टर मिल जाते हैं 2 into two into two into seven. Okay, 32 के क्या फैक्टर मिलते हैं, 30 को 2 से डिवाइड करें तो 16, फिर देन 2 से डिवाइड करें तो 8, देन 2 से डिवाइड करें तो 4, देन आफ्टर 2 2, देन 2 से 2 को डिवाइड करेंगे तो 1। तो यहाँ पर 32 के फैक्टर निकल के आते हैं 2 into two into two into two into two. इनमें से कॉमन जो है वो क्या है, तो इनमें कॉमन फैक्टर जो निकल के आता है वो देखिए 2 2 2 2 2 2। ओके, 3 टाइम 2 यहां से निकल के आ रहा है तो 2 इंटू टू इंटू टू, ये कॉमन फैक्टर हो गया। ओके, तो HCF जो हो जाएगा, HCF is equals to हो जाता है 8। तो HCF of 56 and 32 is equals to 8 या इज 8। ओके, ये इसका आंसर है, इसे इस तरह से करना है। ओके, उसके बाद करते हैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3।
Now third, third is 40, 60 and 75। Okay, तो यहाँ पर लिखे हम 40, इसे रखते हैं 60 के लिए और इसे रखते हैं 75 के लिए। इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 20, 2 से डिवाइड करने पर 10, 10 को 2 से डिवाइड करें तो 5, 5 को 5 से डिवाइड करें तो 1, 60 को 2 से डिवाइड करें तो 30, 30 को 2 से डिवाइड करें तो 15, 15 को 3 से डिवाइड करेंगे तो 5 और 5 को 5 से डिवाइड करेंगे तो 1, 75 को 5 से डिवाइड करेंगे तो आएगा, अ, सबसे पहले इसे, अ, हम 3 से डिवाइड कर लेते हैं डायरेक्ट। 3 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 25। ओके, 25 को 5 से डिवाइड करेंगे तो 5 और 5 को 5 से डिवाइड करेंगे तो 1। इनमें जो फैक्टर हमें नजर आते हैं वो क्या है, 40 के जो फैक्टर है वो है 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 5। 60 के जो फैक्टर है वो है 2 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 5 और 75 के जो फैक्टर है वो है 3 इंटू 5 इंटू 5। अब यहाँ पर 3 नंबर की बात हो रही तो ऐसे नंबर हमें कॉमन ढूंढने जो तीनों में हो। देखिए इसमें 2 है, 2 है, इसमें नहीं है तो ये नहीं चलेगा। ओके, इसमें 3 है, इसमें 3 है पर इसमें नहीं है तो ये भी नहीं चलेगा। इसमें भी 5 है, इसमें भी 5 है और इसमें भी 5 है। यहाँ पर देखिए तीनों में 5 ही कॉमन निकल कर आ रहा है। ओके, अंडरस्टैंड, इन तीनों में 5 ही कॉमन निकल कर आ रहा है तो इनमें जो कॉमन फैक्टर होगा या फिर common factor is 5, common factor is a 5। Okay, so therefore HCF of 40, 60, 75 is 5 या फिर is equal to 5। Okay, ये इसका आंसर हो जाएगा। था ना सिंपल। ओके, अब करते हैं फोर्थ वाला। सो नाउ फोर्थ क्वेश्चन, देखिए फोर्थ क्या है, 16 27। यहाँ 16 रख दिया, यहाँ 27। 2 से डिवाइड करें तो 8, 8 को 2 से डिवाइड करेंगे 4, 4 को 2 से डिवाइड करेंगे 2, 2 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 1। इसको 3 से डिवाइड करेंगे तो 9, फिर 3 से डिवाइड करेंगे तो 3 और फिर 3 से डिवाइड करेंगे तो कितना हो गया 1। ओके, तो यहाँ पर जो कॉमन फैक्टर निकल के आता है 16 का, वो है two into two into two into two, और 27 का निकल के आता है three into three into three. No common factor, इनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। Okay, so 1 is the answer. जिसका कोई कॉमन फैक्टर नहीं होता उसका कॉमन आंसर होता है 1। Okay, so no common factor, इसीलिए therefore HCF of 16 and 27 is equals to 1। तो इसका जो HCF होगा वो निकल के आएगा 1। ओके, उसके बाद नेक्स्ट करते हैं। ओके, इसके बाद वाले क्वेश्चन, आइए फिफ्थ क्वेश्चन करते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में क्या है देखिए, सॉरी, फिफ्थ में दिया है देखिए 18, उसके बाद दिया है 32 एंड then यहाँ पर है 48। अभी हम कर रहे हैं फिफ्थ वाला। 18 को 2 से डिवाइड किया तो 9, 9 को 2 से डिवाइड करें, सॉरी 9 को 3 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 3, और 3 को 3 से डिवाइड करेंगे तो 1। इसको 2 से डिवाइड करें तो 16, 2 से डिवाइड करेंगे तो 8, 2 से डिवाइड करें तो 4, 4 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 2, 2 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 1। 48 को 2 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 24। ओके, 4 का हाफ 2, 8 का हाफ 4। 24 को 2 से डिवाइड करें तो आएगा 12, इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो आएगा कितना देखिए 6, 6 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 3 और 3 को 3 से डिवाइड करेंगे तो 1। 18 के फैक्टर यहाँ मिलते हैं 2 इंटू 3 इंटू 3। 30 के जो फैक्टर जो है वो है 2 into 2 into 2 into 2, okay, 5 time. और उसके बाद 48 के जो फैक्टर निकल के आते हैं, यहाँ लिख लूँ मैं, 48 के जो फैक्टर निकल के आ जाते हैं वो है 2 into 2 into 2 into 2 into 3। देखिए 2 यहाँ पर भी है, 2 यहाँ पर भी है, 2 यहाँ पर भी है, बाकी कहीं और 3 3 तीनों जगह नहीं है, मतलब दो जगह है, तीन जगह 3 नहीं है। तो यहाँ पर जो HCF निकल के आता है, ओके, HCF of 18, 32 and 48 is a 2, इसका आंसर होगा 2। ओके, उसके बाद करते हैं नेक्स्ट सिक्स्थ वाला जो है 105 और 154। ओके, तो 105 यहाँ लिख ले, 154 यहाँ लिख देते हैं। 105 को जब हम 5 से डिवाइड करेंगे तो देखिए 100 को 5 से 20 टाइम डिवाइड होता है, तो 105 को 21 टाइम डिवाइड होगा। 21 को 3 से डिवाइड करेंगे तो 7 आएगा और 7 को 7 से डिवाइड करेंगे तो 1।
154 को 2 से डिवाइड कर सकते हैं क्योंकि इवन नंबर है। ओके, 150 का हाफ होता है 75, तो इसका हाफ होगा 76, 77। तो 2 को, अ, सेवन, अ, टू, इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 77, और 77 को 7 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 11, और 11 को 11 से डिवाइड करेंगे तो 1। तो इसके जो कॉमन फैक्टर आते हैं 105 के, वो है 5 इंटू थ्री इंटू सेवन, और 154 के जो कॉमन फैक्टर निकल के आते हैं वो है 2 7 11। इन दोनों में कॉमन 7 है। Okay, common factor is 7, common factor is 7, तो देयरफॉर इसका जो HCF होगा वो भी 7 ही होगा। ओके, बस ऐसा ही करना था। उसके बाद करते इस एट्थ वाले को। ओके, नाउ नहीं, अभी सेवेंथ वाला करना है हमें। ओके, सेवेंथ वाला क्या है देखिए, 42, 45, 48, 7 नंबर। तो यहाँ हम लिखेंगे 42, 45 एंड देन 48। ओके, इसको 2 से डिवाइड करें तो कितना आ जाएगा 21। 42 से 21 को 3 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 7, और 7 को 7 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 1। 45 को 5 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 9, 9 फाइव ज़ा 45, 5 नाइन ज़ा 45, 9 को 3 से डिवाइड करने पर आएगा 3, और 3 को 3 से डिवाइड करने पर मिलेगा 1। देन 48 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 24, इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा 12, 12 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 6, 6 को 2 से डिवाइड करने पर 3, और 3 को 3 से डिवाइड करने पर 1। ओके, इनके फैक्टर लिख ले। 42 के जो फैक्टर निकल के आते हैं वो है 2 इंटू थ्री इंटू सेवन। 45 के जो फैक्टर हमें मिलते हैं वो है 5 इंटू थ्री इंटू थ्री, और 48 के जो फैक्टर निकल के आते हैं वो है 2 इंटू टू इंटू टू, सॉरी यहाँ पे मल्टीप्लाई दो बार हो गया, 2 इंटू टू इंटू थ्री। अब देखिए इन सब में 3 3 है, इसमें भी 3 है, इनमें भी 3, इनमें भी 3 है, तो ये 3, ये एक 3 और ये एक 3। ओके, बाकी यहाँ पर दो बार 3 है, यहाँ पर 1 टाइम, यहाँ पर 1 टाइम, फिर 2 किसी में नहीं है, 5 किसी में नहीं है, 7 सब में कॉमन नहीं है। तो यहाँ पर जो HCF निकल के आता है, HCF of forty two, forty five and forty eight is equals to three. इसका HCF निकल के आएगा सिर्फ थ्री। ओके, इसे हटा दे। उसके बाद एट्थ नंबर की ओर चलते हैं। एट्थ नंबर जो है वो है fifty seven, seventy five, one zero two. Okay, अब देखते हैं फिफ्टी सेवन किसके टेबल में आता है। सो स्टूडेंट्स यहाँ पर हम लिखे fifty seven, seventy five, one hundred two. से फिफ्टी सेवन नाइनटीन के टेबल में आता है थ्री टाइम, ओके, और थ्री के टेबल में थ्री वन टाइम। तो इसके जो फैक्टर निकल के आते हैं फिफ्टी सेवन के वो है थ्री इंटू नाइनटीन। उसके बाद सेवेंटी फाइव को फाइव से डिवाइड करें या थ्री से डिवाइड करें तो ट्वेंटी फाइव मिलेगा, और ट्वेंटी फाइव को फाइव से डिवाइड करेंगे तो फाइव, और फाइव को फाइव से डिवाइड करेंगे तो वन। तो यहाँ पर जो सेवेंटी फाइव के जो फैक्टर निकल के आते हैं वो आते हैं three into five into five. और वन जीरो टू की बात करें तो इसको टू से डिवाइड करेंगे वन जीरो टू को तो आएगा फिफ्टी वन, फिफ्टी वन को थ्री से डिवाइड करेंगे तो आएगा सेवनटीन, क्योंकि सेवनटीन थ्री या फिफ्टी वन होता है और सेवनटीन को सेवनटीन से डिवाइड करें तो वन। तो वन जीरो टू के जो फैक्टर निकल के आते हैं वो है two into three into seven. Okay, इनमें कॉमन क्या है? इसमें भी थ्री है, इसमें भी थ्री है और इसमें भी थ्री है। तीनों में जो कॉमन है वो थ्री ही है। तो इसलिए HCF of fifty seven, seventy five and one zero two, sorry one zero two is क्या होगा भाई? थ्री। ओके, बस इस तरह से इसे सॉल्व करना था। उसके बाद करते हैं फिफ्टी नाइन्थ वाला क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ इसे हटा दे। ओके, तो अब चलते नाइन्थ वाला जो है। सो नाइन्थ नंबर जो है वो है fifty six, fifty seven. Okay, consecutive number है पर ना इवन है ना ऑड है, ऑड इवन है। इसमें क्या हो सकता है देखिए, क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती है। फिफ्टी सिक्स है और फिफ्टी सेवन है। फिफ्टी सिक्स को टू से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी एट आता है, ट्वेंटी एट को टू से डिवाइड करेंगे तो फोर्टीन, फोर्टीन को टू से डिवाइड करें तो सेवन, और सेवन को सेवन से डिवाइड करें तो वन। फिफ्टी सेवन को नाइनटीन से या थ्री से डिवाइड करें तो आएगा नाइनटीन, और नाइनटीन को नाइनटीन से डिवाइड करें तो वन। तो यहाँ पर जो फिफ्टी सिक्स के फैक्टर निकल के आते हैं वो है two into two into two, sorry two into two into seven, ये नहीं, और 57 के जो फैक्टर निकल के आते हैं वो 3 इंटू नाइनटीन। ओके, तो यहाँ पर कॉमन फैक्टर नथिंग है, ओनली वन है, सो देयरफॉर यहाँ पर HCF of 56 and 57 is equals to only 1। Okay, बस ऐसे करना था। उसके बाद करते हैं नेक्स्ट लास्ट टेंथ वाला। टेंथ वाला क्या करता है, 777, 315 एंड 588। थोड़ा बड़ा हो सकता है मे बी। तो देखिए सेवन को, सॉरी सेवन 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 को हम सेवन से डिवाइड करें तो आंसर आएगा 1 1 1। ओके, अब 111, ये देखिए 1 प्लस 1 प्लस 1 3, मतलब 111 3 से डिवाइड होता है। ओके, तो करके देखते हैं कितना आएगा। 3 से डिवाइड करना थ्री थ्री ज़ा नाइन माइनस बचता कितना है टू, थ्री सेवन या ट्वेंटी वन, मतलब थर्टी सेवन तो यहाँ पर मिल रहा है। तो जब इसको थ्री, ओ सॉरी, जब इसको 3 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 37, और 37 किसी के टेबल में नहीं आता तो यहाँ पे 37 को 37 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 1। तो 777 के जो फैक्टर निकल के आते हैं वो है 7 इंटू थ्री इंटू थर्टी सेवन। उसके बाद है 315। ओके, 315 मतलब यहाँ पर 5 है तो ऑब्वियसली ये 5 से डिवाइड होने वाला है। 315 को 5 से डिवाइड करेंगे तो 5 सिक्स ज़ा थर्टी। ओके, उसके बाद ये 61 टाइम कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर 5 से डिवाइड करेंगे तो ये आएगा 61। ओके, अब 61 जो है, सो स्टूडेंट्स 61 ये प्राइम नंबर है तो इसको 61 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 1। तो यहाँ पर 315 के जो फैक्टर निकल के आते हैं वो है 5 इंटू सिक्सटी वन। ओके, अब देखिए दोनों में मैच नहीं कर रहा है तो डेफिनेटली यहाँ पर कॉमन 1 ही आएगा सबका आंसर। ओके, नाउ अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, अब है 588, तो लिखेंगे 58। ओके, इनको अब हम क्या करेंगे, 2 से डिवाइड करेंगे। Sorry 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 students, there is a some mistake, या एक मिस्टेक हुई है। ओके, सिक्सटी थ्री हंड्रेड फिफ्टीन को जब 5 से डिवाइड करें तो आंसर आता है 63, और 63 को 3 से डिवाइड होगा। ओके, 63 को 3 से डिवाइड होगा 21 टाइम, और 21 को 3 से डिवाइड होगा 7 टाइम और 7 को 7 से डिवाइड होगा 1 टाइम। तो यहाँ पर जो हमें फैक्टर मिलते हैं ओके 315 के वो मिलते हैं 5 into three into three into seven. Okay उसके बाद 588 इसको 2 से डिवाइड करते जब हम ओके तो आता है 294। फिर इसे हम 2 से डिवाइड कर सकते, फिर इसको 2 से डिवाइड करें, 294 को 2 से डिवाइड करने पर आ जाता है 147। अब देखिए 147, तो देखिए 4 प्लस 1 5, 5 प्लस 7 12, मतलब ये 3 से डिवाइड हो जाएगा। सो 147 डिवाइड बाय 3 ये आता है 49, और 49 को हम 7 से डिवाइड करेंगे 7 टाइम, तो 7 से 7 को तो 1। तो इसके जो फैक्टर निकल के आते हैं 588 के, वो है 2 into two into three into seven into seven. अब इनमें कॉमन क्या है वो देख लेते हैं। देखिए भी 3 यहाँ पर भी है, 3 यहाँ पर भी है, 3 यहाँ पर भी है, 7 यहाँ पर भी है, 7 यहाँ पर भी है और 7 यहाँ पर भी है। ओके, तो हमें यहाँ पर कॉमन मिलता है तीनों में 3 into seven is equals to twenty one. तो HCF of 777, 315 and 588 is या फिर is equals to 21। Okay, बस इस तरह से इसका आंसर होगा। ओके, आई होप that ये सारे क्वेश्चन जरूर आपको समझ में आ गए होंगे और आपकी बहुत हेल्प हुई होंगी इन सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। ओके, आइए अब बढ़ते हैं आगे, इसे हटा देते हैं यहाँ से। सो स्टूडेंट्स, अब आइए क्वेश्चन नंबर सेकंड करते हैं और क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपको बताएंगे डिवीजन मेथड से HCF निकालना। ओके, तो डिवीजन मेथड से HCF कैसे फाइंड आउट करते हैं, बहुत ही सिंपल मेथड है, बस आपको ध्यान से देखना है और समझना है। ओके, तो जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर डिवाइड करना शुरू किया, तो क्या करेंगे, इस नीचे वाले नंबर को हम यहाँ रखेंगे। ओके, सॉरी, पर अब यहाँ पर जो है डिवीजन मेथड से हमें HCF निकालना है, तो छोटे वाले नंबर से बड़े वाले नंबर को डिवाइड करना पड़ता है। पर यहाँ पर तो डिवाइड में बड़ा नंबर नीचे है, छोटा नंबर ऊपर है, पर हमें HCF निकालने की बात हो रही है। ओके, पर स्टूडेंट्स यहाँ पर जो क्वेश्चन है इसमें दो क्वेश्चन है, find HCF by division method and reduce the simplest form. मतलब इसका HCF भी निकालना है और सिंपलेस्ट फॉर्म में रिड्यूस भी करना है। ओके, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसका HCF निकालेंगे डिवीजन मेथड से। डिवीजन मेथड से HCF निकालने की मेथड क्या है वो देखिए। सबसे पहले यहां पर हम क्या करते हैं, बड़ा नंबर इधर लिखेंगे 525 और छोटा नंबर इधर लिखेंगे। ओके, ध्यान में रखिएगा छोटा नंबर इधर रहेगा। ओके, 275, 275 के टेबल में क्या 525 आता है? तो बिल्कुल नहीं आता, क्योंकि 275 मल्टीप्लाई बाय 2 करेंगे तो 550 आ जाएगा। तो 275 वन जा 275 माइनस करेंगे। ध्यान से देखिएगा कैसे हम फैक्टर ढूंढ के दिखा रहे हैं आपको डिवीजन मेथड से। 5 में से 5 कैंसिल हुए 0, ओके, उसके बाद ये 2 में से 7 जाएगा नहीं, इधर से कैरी करेंगे तो 12 में से 7 माइनस किए तो आया 5, ओके, और 4 यहाँ पे 4 बच जाएगा, 4 में से 2 गया तो 2, यहाँ पर बच जाता है 250। ओके, अब क्या करेंगे, इस 250 को ऐसे ही रखेंगे और ये वाला जो नंबर है इस वाले नंबर को हम यहाँ लिखेंगे। समझ में आ रहा है? मैं इसे हटा देता हूँ। ओके, तो यहाँ पर लिखेंगे 275, मतलब इस, अब इस वाले नंबर को अभी ज, मतलब जो रिमाइंडर बचा है उससे ही इस नंबर को डिवाइड करेंगे। तो यहां पर क्या आएगा, 250 वन जा 250 माइनस कर दीजिए। ओके, ये हमको कब तक करना है, आखिरी 1 आ देता है। तो 5 में से 0 गया 5, 7 माइनस 5 हो गया 2। ओके, अब हम क्या करेंगे, इस लाइन को आगे बढ़ाएंगे, 25 को यही रखेंगे, इस वाले नंबर को यहां लिखेंगे टू टू सॉरी 250, तो यहां लिखेंगे हम 250। अब 250 को 25 से डिवाइड करेंगे तो 25 वन जा 25, ओके, माइनस कुछ नहीं बचता 0, ओके, तो यहां पर ये 0 बच गया 0, तो ये 10 टाइम हो जाता है। मतलब देखिए ऐसा कौन सा नंबर है, मतलब आप सिंपल यहां पर ऐसा कर सकते हैं, सिंपली आप क्या कर सकते हैं कि 251 जा 250, ये 0 है तो 0 0, ओके, 10 टाइम ये डिवाइड हो जाता है। यहां पर जो बच जाता है वो 0। तो देखिए रिमेनिंग क्या बचा है, 0। किस नंबर ने पूरे वैल्यू को 0 कर दिया, तो आखिरी में जो नंबर आया जिसने पूरी वैल्यू को 0 किया वो है 25। ओके, तो इन दोनों के बीच में जो कॉमन फैक्टर होगा HCF, HCF, of 275 and 525 is equals to 25। इनका जो HCF है वो है 25। ओके, अब हमें क्या करना है, इसको रिड्यूस करना है। ओके, तो रिड्यूस करने के लिए हम क्या करेंगे, दूसरी मेथड, पहले पहले क्या करना था, HCF फाइंड करना था, HCF हमने फाइंड कर लिया। अब हमें क्या करना है, रिड्यूस करना है। तो रिड्यूस करने के लिए 275 अपॉन 525। ओके, दोनों का कॉमन फैक्टर क्या है, 25, तो इसको भी 25 से डिवाइड कर दीजिए, इसको भी 25 से डिवाइड कर दीजिए। ओके, तो आंसर क्या मिलेगा, जब 275 को आप 25 से डिवाइड करते हो तो आ जाएगा, आ, ये लगभग आ जाएगा 11 टाइम। ओके, आप डिवाइड कर लीजिएगा। और 25 को जब हम ये 20, 21 मतलब ये आ जाएगा 21 टाइम। ओके, क्योंकि 25 से 500 को डिवाइड करोगे तो 20 टाइम डिवाइड होता है। ओके, फिर ये 25 अलग से आ गया तो 21 टाइम। तो ये हो गया इसका रिड्यूसिंग फॉर्म। बस इस तरह से इसे करना था, है ना कितना सिंपल। पहले डिवाइड कर दो, बाद में कॉमन फैक्टर ढूंढ लो डिवाइड करके, और उसके बाद उस कॉमन फैक्टर से इसको डिवाइड करके आंसर निकाल लो, है ना सिंपल। अब आइए इस क्वेश्चन को करते हैं जल्दी। ओके, हाँ, अब है सेकेंड वाला। सेकेंड क्या है भाई, 76 अपॉन 133। ओके, तो सबसे पहले क्या करेंगे, बड़ा वाला नंबर 133 को 76 से डिवाइड करेंगे। तो 76 वन जा 76 माइनस 3 में से 6 जाएगा नहीं, कैरी करेंगे तो 13 में से 6 जब माइनस होते हैं तो बचता है 7। ओके, और उसके बाद यहाँ पर ये 3 हट गया तो यहाँ पर 2 बचा। ओके, यहाँ से 1 निकला तो 12 माइनस 7 ये आता है 5। ओके, अब क्या करेंगे, इस 57 से ये वाले नंबर को यहाँ लिखेंगे, इस वाले नंबर को यहाँ लिखेंगे, तो क्या आ जाएगा 76। तो 57 वन जा 57 माइनस, ओके, 6 में से 7 जाएगा नहीं, कैरी करेंगे तो 16 में से 7 को माइनस करेंगे। ओके, तो 16 में से 7 माइनस हुए तो आ जाएगा 9, और यहाँ पर बचेगा 6, तो 6 में से 5 गया 1, तो हो गया 19। अब क्या करेंगे, इस 57 को, इस 57 को यहाँ लिखेंगे, अब इस 57 को 19 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 3 टाइम 57, 0 0। तो किस नंबर ने, बताइए स्टूडेंट्स, किस नंबर ने वैल्यू को 0 बनाया? 19 ने वैल्यू को 0 बनाया। ओके, तो देयरफॉर, देयरफॉर HCF यहाँ पर जो निकल के आता है वो है 19। अब इसे रिड्यूस करना है तो रिड्यूस करने के लिए हम क्या करेंगे, 76 अपॉन 133, इसको भी 19 से डिवाइड करेंगे और इसे भी 19 से डिवाइड करेंगे। ओके, तो ये आएगा, अ, नियर अबाउट 19 से, ये 4 टाइम डिवाइड हो जाएगा। ओके, और 19 सेवन ज़ा 133, तो ये 7 टाइम डिवाइड हो जाएगा। तो ये देखिए रिड्यूस भी हो गया। बस इस तरह से इसे करना था। अब आइए इस थर्ड वाले को सॉल्व करते हैं। इसे हटा दे, फिर से पेन सिलेक्ट कर ले। अब देखिए क्या है थर्ड वाला भाई, है 161 और 69। सबसे पहले डिवीजन मेथड से HCF निकालेंगे, तो छोटा नंबर इधर और बड़ा नंबर इधर। ओके, सो 69 इंटू 2, देखिए 70 इंटू 2 140 होता है, तो 69 इंटू 2 यहाँ पर हम ले सकते हैं। 69 टू ज़ा ये आ जाएगा 138। माइनस करेंगे, 1 में से 8 जाएगा नहीं, कैरी करेंगे, 11 में से 8 गया 3 बचे। इसके पास अब 6 में से 1 चले गया तो अब इसके पास 5 बचा, 5 में से 3 गए 2 बचे, 1 में से 1 गया 0, उसको छोड़ दो। अब इसे रखेंगे और इस 69 को यहाँ भेज देंगे, तो लिखेंगे 69। 69 को डिवाइड करते हैं 23 से, तो 23 से 3 टाइम 69 आता है। ओके, तो ये आ गया 0। कौन से नंबर ने वैल्यू को 0 किया? 23 ने। तो HCF जो हुआ वो हुआ 23, और इसको रिड्यूस करना है 161 और ये है 69, तो इसे डिवाइड करेंगे 23 से 23 से। अब देखेंगे क्या आता है। सो स्टूडेंट्स ये, ये डिवाइड हो जाता है 7 टाइम और 23 थ्री ज़ा 69, ये 3 टाइम। तो ये हो गया रिड्यूसिंग फॉर्म भी हमने यहाँ पर कर दिया। So students I hope that ये सारे जो क्वेश्चन हमने सॉल्व किए हैं, ओके, इसे हम हटा रहे हैं अभी, सारे क्वेश्चन जो हमने सॉल्व किए हैं ये ज़रूर आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे और इसी क्वेश्चन के साथ ये प्रैक्टिस सेट यहीं पर कंप्लीट होता है। ओके, क्वेश्चन को डिटेल में समझाने के लिए वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया है, 45 मिनट का ये वीडियो हो गया है। ओके, और आई होप that इस वीडियो को थोड़ा लंबा करने के बावजूद मुझे ऐसा लगता है कि ये सेटिस्फाइड वीडियो है आपके लिए, जिसमें आपको सारे कंसेप्ट क्लियर हो चुके होंगे। सो students, अगर ऐसा है और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो, कर दो सॉरी, और चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें हम करेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर 13। तब तक के लिए बाय बाय।